गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स Hindi कक्षा में आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे थे विशेषण, जो कि हमारा लेसन कंप्लीट हो चुका है। आज हम उनके क्वेश्चन आंसर करेंगे, यानी उनके प्रश्न उत्तर करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है, उचित विशेषण, उचित विशेषणों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यानी यहाँ पर सामने कुछ विशेषण शब्द दिए हुए उनमें से छांट कर आपको क्वेश्चन में लिखना है, यानी कौन सा आएगा वो आपको इस क्वेश्चन के अंतर्गत लिखना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, तितली होती है। तितली कैसी होती है बच्चों? पीली, सामने ऑप्शन दिया हुआ है, यानी विशेषण शब्द दिए हुए हैं, पीली, हरी, रंग बिरंगी। तितली कैसी होती है? रंग बिरंगी। कैसी होती है? रंग बिरंगी, जिसके ऊपर मैंने राइट का निशान लगा रखा है, तो वो आपको इस खाली जगह में भरना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, इस बाल्टी में पानी है। बाल्टी में पानी कितना है? सामने ऑप्शन दिए हुए हैं, ढेर, थोड़ा, तीन। तो बाल्टी, बाल्टी में पानी कितना है? थोड़ा। जो राइट का निशान लगा हुआ है वो आपको इस खाली जगह में भरना है। गै नंबर क्वेश्चन है हमारा, मुझे टमाटर दे दो। क्या बोल रहे हैं? मुझे टमाटर दे दो। आगे ऑप्शन दिए हुए हैं, दो ग्राम, दो किलो। तो कौन सा आएगा ऑप्शन इसमें? दो किलो। कौन सा आएगा? दो किलो। अगला है घ नंबर क्वेश्चन, महाराणा प्रताप एक राजपूत थे। आगे ऑप्शन दिया हुआ है ऊंचा, वीर। तो महाराणा प्रताप कैसे राजपूत थे? वीर राजपूत थे, जो कि आपको इस खाली जगह में भरना है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं बच्चों, टू नंबर क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, विशेषण किसे कहते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर आपको करके दिखाया है। विशेषण किसे कहते हैं? जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की, यानी दोनों की, कोई जरूरी नहीं है संज्ञा की विशेषता बताए, सर्वनाम की भी विशेषता बता सकता है, तो वो क्या कहलाते हैं? विशेषण। अगला क्वेश्चन हमारा छह नंबर क्वेश्चन है, विशेषण के कितने भेद होते हैं, नाम बताइए। तो बच्चों विशेषण के कितने भेद होते हैं? विशेषण के चार भेद होते हैं, जो कि मैंने आपको पढ़ाया था। कौन कौन से होते हैं?
नंबर एक, गुणवाचक विशेषण। नंबर दो, संख्यावाचक विशेषण। नंबर तीन, परिमाणवाचक विशेषण। नंबर चार, सार्वनामिक विशेषण। यानी ये चारों क्या है हमारे? विशेषण के भेद। क्या है? विशेषण के भेद। अगला क्वेश्चन है हमारा गए नंबर, विशेष्य किसे कहते हैं? ऊपर था विशेषण किसे कहते हैं, नीचे वाला है विशेष्य किसे कहते हैं। विशेषण और विशेष्य में अंतर है, जो कि मैंने आपको पढ़ाया था। तो यहाँ पर पूछा है विशेष्य किसे कहते हैं। अब देखते हैं हम विशेषण जिसकी विशेषता बताते हैं, यानी विशेषण किसकी विशेषता बताते हैं, या तो संज्ञा की या सर्वनाम की। तो विशेषण जिसकी विशेषता बताते हैं वो क्या कहलाते हैं? विशेष्य। तो इसमें संज्ञा और सर्वनाम दोनों हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, नहीं सॉरी, इसका मैंने उदाहरण दिया है यहाँ पर। झील में सुंदर नावें तैर रही हैं। झील में सुंदर नावें तैर रही हैं। यहाँ पर सुंदर क्या है? नावों की विशेषता बताई गई है। सुंदर क्या है? नावों की विशेषता बताई गई है। तो सुंदर क्या होगा? विशेषण। सुंदर क्या होगा? विशेषण। तो सुंदर किसकी विशेषता बताई गई है बच्चों? नाव के। किसके बारे में बोल रहा है ये? सुंदर कौन है? नाव है सुंदर। तो यहाँ पर ऊपर क्या लिखा हुआ था कि विशेषण जिसकी विशेषता बताए, तो क्या है? सुंदर हमारा विशेषण है और ये सुंदर किसकी विशेषता बता रहा है? नाव की विशेषता बता रहा है। नाव कैसी है? नावें कैसी है? सुंदर है नावें। तो यहाँ पर नावें क्या होगा? विशेष्य। अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा, संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं? यह कितने प्रकार के होते हैं? अब हम देखते हैं इसका आंसर। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की संख्या या गिनती का बोध कराते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। क्या कहते हैं? संख्या यानी काउंटिंग, गिनती, संख्या और गिनती। जैसे एक दो तीन, एक पहला दूसरा तीसरा, ऐसे बात, इस बात का बोध कराते हैं, वो क्या कहलाते हैं? विशेषण कहलाते, संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। नाम से ही पता चल रहा है संख्या यानी काउंटिंग। तो संख्यावाचक विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? यानी संख्यावाचक विशेषण दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक निश्चित संख्यावाचक विशेषण और नंबर दो अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। निश्चित संख्यावाचक विशेषण में क्या होता है कि इसमें कोई भी चीज़ हो, जैसे एक दो तीन ऐसे बताया जाता है, वनी वो निश्चित होती है, फिक्स होती है। और अनिश्चित में क्या होता है कि वह निश्चित नहीं होती है, उसमें सिर्फ अंदाज़ा बताया जाता है, वह निश्चित नहीं होती है, उसमें अंदाज़ा बताया जाता है।
अगला क्वेश्चन बच्चों हमारा है, तीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में विशेषण शब्दों को रेखांकित कीजिए। रेखांकित का मतलब होता है अंडरलाइन करना, यानी नीचे लाइन करना। और विशेषण का भेद लिखिए, यानी जो विशेषण शब्द है उसके नीचे अंडरलाइन करनी है, यानी रेखांकित करना है और बताना है कि कौन सा विशेषण है। तो सबसे पहले हम देखते हैं, मयंक ने एक दर्जन संतरे खरीदे। मयंक ने संतरे कितने खरीदे? एक दर्जन। यहाँ पर क्या बताई गई है? एक दर्जन क्या होती है? संख्या होती है, काउंटिंग होती है, गिनती होती है। हमें पता चल रहा है एक दर्जन में कितने होते हैं? बारह होते हैं, यानी गिनती हो रही है यहाँ पर। तो ये कौन सा विशेषण हुआ? संख्यावाचक विशेषण। अगला उदाहरण देख, क्वेश्चन देखते हैं हम। मुझे थोड़ा नमक चाहिए। कितना नमक चाहिए? थोड़ा। कितना चाहिए? थोड़ा। यानी यहाँ पर क्या है? नमक की मात्रा बताई गई है। तो थोड़ा क्या हुआ यहाँ पर? परिमाणवाचक विशेषण। वैसे ये अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण है, लेकिन यहाँ पर हम परिमाणवाचक विशेषण लिखेंगे, यानी यहाँ पर नमक की मात्रा बताई गई है। मुझे थोड़ा नमक चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, सेब का फल मीठा होता है। सेब का फल कैसा होता है? मीठा। यहाँ पर मीठा क्या है? सेब की विशेषता बताई गई है। तो क्या हुआ? मीठा विशेषण है और कौन सा विशेषण है? गुणवाचक विशेषण। अगला घ नंबर है, यह आदमी बिहार में रहता है। आदमी यहाँ पर क्या है? संज्ञा है। और यह क्या है? सर्वनाम। तो बच्चों, मैंने आपको बताया था सार्वनामिक शब्द वे होते हैं जो संज्ञा से पहले लगते हैं और संज्ञा की ओर संकेत करते हैं। तो क्या बोला गया है? यह आदमी बिहार में रहता है, नहीं आदमी की ओर संकेत किया जा रहा है कि यह आदमी बिहार में रहता है। मैंने आपको यही बताया था कि सार्वनामिक शब्द वे होते हैं जो संज्ञा से पहले लगते हैं और संज्ञा की ओर इशारा करते हैं, यानी संकेत करते हैं। तो बच्चों, ये कौन सा विशेषण हुआ? ये है हमारा सार्वनामिक विशेषण। तो बच्चों, आज का हमारा होमवर्क कंप्लीट हो चुका है। आपको ये जो भी मैंने अभी क्वेश्चन बताए हैं, एक दो तीन, ये सारे क्वेश्चन आपको अपनी फेयर नोटबुक में करना है और इसे याद भी करना है। धन्यवाद।